आज प्रधान मंत्री जी लखनव आये हैं, उनकी पुलिस के आला अफसरों के साथ एक कॉन्फरेंस है, इस विशे में मैंने उनको एक पत्र लिखा है, आपके माध्यम से मैं उस पत्र को देश और प्रदेश के सामने रखना चाहते हूं आधरिया प्रधान मंत्री जी, नमस्कार, लखनव आगमन पर आपका स्वागत, कल आपने तीन काले क्रिशी कानूनों को किसानों पर थोपने के अत्याचार को स्विकार करते हुए उन्हें वापस लेने की घोशना की, मैंने अखबारों में पढ़ा है कि आज आप लखनव मे होने वाली डी जी पी कॉंफरेंस में देश की कानून व्यवस्था सम्हालने वाले आला अधिकारियों से चर्चा करेंगे, लखीमपुर किसान नरसंगार में अंदाताओं के साथ हुई क्रूरता को पूरे देश ने देखा, आपको ये जानकारी भी है कि किसानों को अपनी गाड़ी से कुचलने का मुख्य आरोपी आपकी सरकार के केंद्रिय ग्रिह राजमंत्री का बेटा है, राजनीतिक दबाव के चलते इस मामले में उत्तर प्रदेश सरकार ने शुरुआत से ही नियाय की आवाज को दबाने की कोशिश किये है, मानिय उच्टम नियालयाले न इस संदर्भ में कहा है कि सरकार की मनशा देखकर लगता है कि सरकार किसी विशेश आरोपी को बचाने का प्रयास कर रही है, महोदय, मैं लखीमपुर के शहीद किसानों के परिजनों से मिली हूँ, वे असहनिय पीडा में हैं, सभी परिवारों का कहना है कि वे सिर्फ अपन के शहीद परिजनों के लिए न्याय चाहते हैं, और केंद्रिय ग्रिह राजिमंत्री के पद पर बने रहते हुए उन्हें न्याय की कोई आस नहीं है, लखीमपुर किसान नरसंहार मामले में जांच की हालिया स्थिती उन परिवारों की आशंका को सही साबित करती है, देश के उसी मंत्री के साथ मंच साजा करते हैं, आप देश के प्रधान मंत्री हैं, आप देश के किसानों के प्रती अपनी जिम्मेदारी अच्छी तरह से समझते हैं, हर देशवासी के लिए न्याय सुनिष्टित करना प्रधान मंत्री का कर्तव यही नहीं, उनका नैतिक डायत देश वासियों को संबोधित करते हुए आपने कहा कि सच्चे मन और पवित्रे रिदय से किसानों के हित को देखते हुए खृषी कानूनों को वापिस लेने का अभूद पूर्व निर्ने लिया गया है। के लिए सर्वोपरी होना चाहिए। लेकिन केंद्र ग्रिह राजमंत्री श्री अजय मिश्रा टेनी अभी भी आपके मंत्री मंडल में अपने पदपर बने रहे हैं। साथ सौ से अधिक किसानों का घोर अपमान होगा। अगर देश के किसानों के प्रती आपकी नियत सच मुझ साफ है तो आज अपने केंद्र ग्रिह राजमंत्री के साथ मंच पर विराजमान मत होईए। उनको बरखास्त कीजिए। देश भर में किसानों पर हुए मुकदमो को वापस लीजिए और सभी शहीद किसानों के परिवारों को आर्थिक अनुदान दीजिए। धन्यवाद जैहिंद।